दोपहर तक sponsored by Kautilya academy Rewa.
नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। दोपहर तक की दो बड़ी खबरों के साथ हाजिर हुए हैं। पहली बड़ी खबर की बात करते हैं। Madhya Pradesh के विधानसभा सत्र में Madhya Pradesh के जेलों में बंद कैदियों की संख्या का मामला भी उठा। बता दें कि Madhya Pradesh कांग्रेस कमेटी के कार्यकारी अध्यक्ष और विधायक जीतू पटवारी ने विधानसभा में बजट सत्र के दौरान प्रदेश की जेलों में क्षमता से अधिक कैदियों के रखे जाने सहित जेलों में कार्यरत स्टाफ और विचाराधीन कैदियों को लेकर गृहमंत्री से सवाल किए, जिसके जवाब में गृहमंत्री नरोत्तम मिश्रा ने ये कहा कि प्रदेश की जेलों में छह हज़ार छह सौ चौरानवे पद स्वीकृत हैं और इनमें से ग्यारह सौ उनचास पद खाली हैं, जबकि जेल में बंद आवास बंदी आवास क्षमता उनतीस हज़ार पाँच सौ इकहत्तर है और जिसके विरुद्ध जेलों में सैंतालीस हज़ार चार सौ पाँच कैदी बंद हैं, यानी क्षमता से कहीं ज़्यादा। गृह मंत्री ने बताया कि प्रदेश की जेलों में निर्धारित संख्या से 60 प्रतिशत अधिक कैदी हैं। इकतीस जनवरी की स्थिति में कुल कैदियों में 40 प्रतिशत सजायाफ्ता और 60 प्रतिशत विचाराधीन कैदी हैं। जीतू पटवारी ने कहा कि जब उनका भोजन एक साथ बनता है तो स्वाभाविक है कि विचाराधीन और सजायाफ्ता की सारी गतिविधियां भी एक साथ हैं, मात्र सोने का बैरक अलग-अलग है। उन्होंने ये भी कहा कि यह गलत उत्तर है कि जेल में दोनों के लिए अलग-अलग स्थान है, जो कि सारे जेलों में ऐसी स्थिति नहीं है। तो विधानसभा में जेल में बंद कैदियों की संख्या का मुद्दा जो उठा है कि क्षमता से ज़्यादा कैदी हैं, तो ये पहले भी मुद्दे उठ चुके हैं और जहां पर संख्या से ज़्यादा कैदी होने की बात, क्षमता से ज़्यादा कैदी होने की बात सामने आ चुकी है। बढ़ते हैं दूसरी बड़ी खबर की ओर। Madhya Pradesh में पंचायत चुनाव का मुद्दा अटकता जा रहा है और अब इसमें जो ताज़ा अपडेट सामने आई है उसके अनुसार पंचायत चुनाव Madhya Pradesh में 25 अप्रैल तक नहीं होंगे, यानी 25 अप्रैल के बाद ही Madhya Pradesh में पंचायत चुनाव कराए जा सकेंगे। आयोग ने वोटर लिस्ट बनाने के निर्देश दे दिए हैं, शेड्यूल जारी किया गया है और वोटर लिस्ट नए परिसीमन के आधार पर होगी। पिछले कई जो समय हैं उसके अनुसार पंचायत चुनाव का जो मुद्दा है वो बार-बार अटक रहा है। परिसीमन को लेकर, ओबीसी आरक्षण को लेकर बार-बार पंचायत चुनाव टलते जा रहे हैं और अभी जो ताज़ा अपडेट कि 25 अप्रैल के पहले Madhya Pradesh में पंचायत चुनाव नहीं होंगे, 25 अप्रैल के बाद ही पंचायत चुनाव कराए जा सकते हैं।
दोपहर तक sponsored by Kautilya academy Rewa.